गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम करेंगे worksheet no 93 और आज की डेट है ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर 2020। ये worksheet फिफ्थ क्लास के लिए है। यहाँ बच्चे अपना सेक्शन लिखेंगे, यहाँ बच्चे अपना नाम लिखेंगे और यहाँ अपने टीचर का नाम। आज की हमारी worksheet इंग्लिश की worksheet है, यूनिट 7 टॉप्सी टर्वी लैंड पर से। ये वाली पोएम हम लोगों ने पिछले वीक पढ़ी थी, जिसके बेसिस पर हमने पिछले वीक भी दो वर्कशीट्स की थी। अब हम उसको आगे कंटिन्यू करते हैं और अपनी worksheet आज वाली पर आते हैं। सबसे पहले लिखा है, hello students, how are you doing today? Let's read these lines from the poem Topsy Turvy Land. नीचे कुछ पोएम की लाइंस दी गई हैं टॉप्सी टर्वी लैंड पर। हमें ये पोएम की लाइंस बुक में भी मिल जाएंगी पेज नंबर 111 पर। पोएम की लाइंस हम लोग पढ़ते हैं और फिर हम नीचे क्वेश्चन करेंगे। पोएम की लाइंस है, the front door step is at the back. Front door step क्या होता है? Front door step, front door क्या होता है? सामने वाला दरवाज़ा, जहाँ से हम लोग घर के अंदर एंट्री करते हैं। और स्टेप होता है, डोर स्टेप होता है जो उसके नीचे हम लोग मैट जहाँ पर रखते हैं ना, कि भाई जिसके ऊपर जैसे मैट रख दिया और उसके ऊपर welcome लिखा हुआ होता है, मेन दरवाजे के ऊपर जहाँ हम रखते हैं मैट को, वो होता है हमारा डोर स्टेप, या हम सीढ़ियाँ जो बोलते हैं जो घर के अंदर जाती हैं। Front door step is at the back, कि हमारे जो घर की जो सामने वाला दरवाज़ा है जहाँ से घर के अंदर घुसते हैं, वो सामने वाला दरवाज़ा पीछे चला जाए। You are walking when you stand, जब तुम खड़े हो उस टाइम पर भी तुम्हें चल रहे हो। You wear your hat upon your feet, कि तुम अपनी जो टोपी है, हैट है, उसे पैरों में पहने हो। In topsy turvy land, topsy turvy land में। तो यहाँ आपको क्या दिखाई दिया? जैसे कि आप लोगों को पता है टॉप्सी टर्वी लैंड का मतलब क्या होता है, उल्टी पुल्टी दुनिया। हम लोगों ने पिछली बार इस पोएम को पढ़ा भी था और इसके ऊपर worksheet भी की थी। तो यहाँ पर हमें क्या दिखाई दिया गया? सामने वाला दरवाज़ा पीछे चला गया, हम खड़े हैं तो भी हम चल रहे हैं, हमने अपनी हैट को अपने पैरों पे पहना हुआ है। तो ऐसा सच में तो होता नहीं, सिर्फ टॉप्सी टर्वी लैंड में ही हो सकता है, या, यानी कि उल्टी पुल्टी दुनिया में। अब हम करते हैं हमारा first number question, tick the picture of a front door step. तो सामने वाले दरवाजे का डोर स्टेप कहाँ पर है, कौन से वाला है, कौन से वाला आपको लग रहा है कि ये वाला सामने वाला दरवाज़ा हो सकता है? मुझे तो ये वाला लग रहा है, आपको कौन से वाला लग रहा है?
ये वाला भी लग रहा है। ये दोनों ही जो हैं, ये दोनों ही फ्रंट डोर स्टेप हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ यहाँ वैसे हम ऐसा भी मान सकते हैं कि इस वाले, ये वाला हमारे, हमें ऐसा लग रहा है जैसे ये वाला हो गया हमारा रोड, है ना, रोड के या फिर गली, गली के अंदर से यहाँ से हम घर के अंदर जा रहे हैं। और दूसरा ये वाला हमें क्यों लग रहा है, क्योंकि ये भी हमारा घर के अंदर जाने वाला दरवाज़ा है। लेकिन ये नहीं है क्योंकि यहाँ पर तो दो लड़कियाँ हैं जो गिफ्ट लेकर के आई हैं। तो इन दोनों में से हमारा फ्रंट डोर स्टेप ये वाला ज़्यादा लग रहा है। नेक्स्ट है हमारा write the full form of you are it's. तो इन दोनों की क्या आएगी, यू, जब हम ऊपर अपोस्ट्रोफी के साथ हम लोग आगे वर्ड लिखते हैं तो ये हो गया हमारा यू आर, और यहाँ पर हमारा है इट्स, तो इट्स का क्या हो गया, इट इज़. ये हो गए हमारे इन दोनों के आंसर। हम लोगों ने ये शॉर्ट फॉर्म फोर्थ क्लास में भी की थी। नेक्स्ट है हमारा I am sure you have been someone, you have seen someone wearing a hat. आपने कभी किसी को हैट पहने हुए सिर में देखा होगा। What else do people wear on their head. और अपने सिर में क्या-क्या पहनते हैं, क्या-क्या पहनते भाई, क्या-क्या हो सकता है, आप लोग बताओ मुझे। क्या-क्या पहन सकते हैं हम और सिर पर? एक कैप, टोपी पहन सकते हैं सिर पर। एक हम लोग सर्दियों में पहनते हैं जो टोपा पहनते हैं वुलन वाला, तो वो भी लिख सकते हैं हम, वुलन कैप या फिर वुलन हैट जैसा भी बना हो वो, वो भी लिख सकते हैं हम। और क्या लिख सकते हैं, और क्या बन पहन सकते हैं सिर में? दुपट्टा भी ओढ़ते हैं हम लोग सिर पर, तो यहाँ पर हमारा हो जाएगा दुपट्टा या फिर चुन्नी, जो भी आप लिखना चाहें। नेक्स्ट है हमारा hats off is an idiom which means to congratulate और टू एडमायरेशन। तो हम लोग इसमें क्या लिख सकते हैं, hats off, hats off, hats off O double F का मतलब क्या होता है? ओ डबल एफ का मतलब होता है उतारना या फिर निकालना। हैट्स ऑफ यानी कि हमने अपने सिर से टोपी उतारी है। क्या आप लोगों ने टीवी में हैट्स ऑफ का मतलब क्या हुआ? आप लोगों ने टीवी में देखा होगा कि जैसे आ, कोई मर जाता है तो उस टाइम पर जो पुलिस वाले हैं वो अपनी टोपी उतार करके उसको आ, मतलब श्रद्धांजलि देते हैं या फिर उसको याद करते हैं। या फिर दूसरा हम लोग जो टोपी उतारना उसको हम लोग जैसे कि मान लो हम लोग कहीं पर गए हैं, किसी को विश करना है, कोई हमसे ज़्यादा ऊंची पोस्ट पर है, तो हैट्स ऑफ क्या हो गया, हमने उसको विश करना है तो हम लोग टोपी उतार करके और बोलते हैं ना कि हाँ जी सर, वेलकम सर, बहुत अच्छे हैं सर, कैसे हैं आप, ये जो या फिर हम कभी किसी की बर्थडे पार्टी पर जाते हैं तो भी हम विश करने के लिए अपनी टोपी उतारते हैं। ये कुछ एग्जाम्पल्स थे, लेकिन जो मेन जो मीनिंग है हैट्स ऑफ का वो क्या है, टू कॉन्ग्रेचुलेट और टू एक्सप्रेस एडमायरेशन, किसी को बधाई देना या फिर किसी की तारीफ़ करना। तो जब कोई, जैसे कि मैंने आपको बताया कि जब कोई टीवी में मर जाता है तो उसको श्रद्धांजलि देते हैं कि उस बंदे ने बहुत अच्छा काम किया और देश की सेवा के लिए उसने अपनी जान तक दे दी, तो उसको हम लोग प्रशंसा करते हैं उसकी और उसकी याद में हम लोग अपनी टोपी उतारते हैं। दूसरा हम लोग कब आ, मैंने जो आपको बताया कि पार्टी में जाते हैं, किसी बड़े पोस्ट वाले को हम रिस्पेक्ट देते हैं या फिर किसी को कंग्रेचुलेट करते हैं तब। तो हैट्स ऑफ क्या हो गया, एक ईडियम है। ईडियम क्या होती है, मुहावरे। हमने हिंदी में मुहावरे किए थे, तो हैट्स ऑफ भी एक मुहावरा है। Hats off to all the doctors, policemen and health care workers who are working for us during COVID nineteen pandemic. कि सभी डॉक्टर्स को, पुलिसमैन को और जो हेल्थ वर्क केयर वर्कर्स हैं, जैसे नर्सेज हो गया, स्वीपर हो गया, सारे जो सैनिटाइज़र जहाँ पर कर जो लोग करते हैं, ये सारे लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद के लिए हमने हैट्स ऑफ वर्ड यूज़ किया है। Who are working for us during COVID nineteen, कि इस कोविड नाइन्टीन कोरोना के टाइम पर वो लोग हमारे लिए इतना काम कर रहे हैं। अब आता है हमारा next fifth question. Fifth question में हमें क्या दिया गया है, can you find one two more idioms in English, write them with their meanings. दो हमें और मुहावरे लिखने हैं इंग्लिश में और उसके मीनिंग्स बताने हैं कि क्या होते हैं। तो मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखा देती हूँ। मैंने यहाँ पर दो मुहावरे लिखे हैं, आप उससे अलग भी लिख सकते हैं और आप वो भी लिख सकते हैं। एग्जाम्पल्स के तौर पर मैं आपको दिखा देती हूँ। ये हो गए हमारे, यहाँ पर मैंने जैसे हम नोटबुक में लिखते हैं वैसे करके दिखाया है आपको। डेट डाली है, worksheet का नंबर डाला है, टॉपिक का नाम डाला है और नीचे कौन सी पोयम में से या कौन से चैप्टर में से है वो लिखा है। फर्स्ट हमने ईडियम जो लिखी है वो है क्रॉस योर फिंगर्स।
सारे जब हम कोई अच्छा काम करने जाते हैं तो सब बोलते हैं ना कि अपने फिंगर्स क्रॉस कर लो कि हमारा काम सही हो जाए। तो क्रॉस योर फिंगर्स होते हैं। क्रॉस योर फिंगर्स, वैसे फिंगर क्रॉस का मतलब क्या होता है कि उंगलियों को एक दूसरे के ऊपर क्रॉस कर लो। ये तो गया मैं नॉर्मल सा मीनिंग जो हमने ट्रांसलेट कर दिया, लेकिन एक्चुअल मीनिंग क्या हुआ कि गुड लक लेकर के आता है या फिर अच्छा काम जो है वो सही से हो जाता है, वो गलत नहीं होता। तो गुड लक के लिए हम लोग क्रॉस फिंगर्स करते हैं। तो ये हो गया हमारी एक ईडियम। सेकंड है अ पीस ऑफ केक। अगर हम वैसे देखें अ पीस ऑफ केक का मीनिंग क्या होता है कि एक केक का टुकड़ा। ये तो हो गई हमारी ट्रांसलेशन, लेकिन मुहावरा है तो मुहावरे का मतलब कि इसका मीनिंग कुछ और होता है, लेकिन लिखते हम कुछ और हैं। तो अ पीस ऑफ केक का जो एक्चुअल मीनिंग होता है मुहावरे के हिसाब से वो ये हो गया कि समथिंग वेरी इजी। जैसे कि for example this worksheet is a piece of cake for me. आज की worksheet मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा आसान है, मैं तो इसको चुटकियों में कर दूंगा या कर दूंगी। तो अ पीस ऑफ केक का मतलब हो गया कुछ चीज़ें जो बहुत ही ज़्यादा ईजी हों। तो ये हो गया हमारा। नेक्स्ट है हमारे ये कुछ और ज़्यादा और ईडियम्स हैं जो थोड़ी सी ऐसी हैं कि जो हमने शायद पहले ना सुनी हो, और जो वो दोनों थी जो मैंने नोटबुक में लिख करके दिखाई थी वो हम पहले सुन चुके होंगे। अब इसमें मैं आपको बताती हूँ, इसमें फर्स्ट जो ईडियम है वो नीचे देखो, नीचे बॉक्स में लिखी है हमारी ईडियम्स। फर्स्ट है स्पिल ओवर। स्पिल ओवर का मतलब होता है हर जगह बिखेर देना या फिर अपनी जो सीमा है उससे पार करके कोई काम करना। तो ये जो ऊपर हमें दिखाया गया है पिक्चर में कि ये जो वायरस है कोरोना वायरस, उफ, this virus is spilling over into every aspect of my life, कि इस कोरोना वायरस की वजह से, इस वायरस की वजह से मेरी पूरी ज़िंदगी में हर जगह फैल गया है ये वायरस। मतलब कि ना मैं काम पर जा पा रहा हूँ, ना मैं स्कूल में जा पा रहा हूँ, ना मैं कहीं खेलने जा पा रहा हूँ, ना मैं मार्केट जा पा रहा हूँ, ना मैं आराम से कहीं पर घूम पा रहा हूँ। हर जगह पर रिस्ट्रिक्शंस लग गई हैं। तो ये हो गया कि ये जो वायरस है ये हर जगह स्पिल ओवर हो गया है, इसने मेरी ज़िंदगी में हर हिस्से में असर दिखाया है। नेक्स्ट है हमारा इन अ पिकल। नीचे जो बॉक्स में लिखा है इन अ पिकल। पिकल का मतलब होता है अचार, लेकिन क्या अचार, अचार का यहाँ, सॉरी, अचार का यहाँ पर कोई मीनिंग है नहीं। तो इन अ पिकल का मतलब होता है इन अ डिफ़िकल्ट सिचुएशन, कि मैं तो बड़ी मुसीबत में फंस गया हूँ या फिर बहुत ही मुश्किल वाली सिचुएशन में आ गया हूँ। और उसी के साथ लिखा है बॉटल्ड अप। बॉटल्ड अप का वैसे मतलब क्या हुआ कि मैंने बॉटल को पहन लिया है, लेकिन वैसे जो ईडियम के हिसाब से इसका मतलब होता है to keep one's emotions inside, कि मैं अपने इमोशंस को, अपनी फीलिंग्स को बाहर ना जता करके अपने ही अंदर रखे रहूँ।
अब हम पढ़ते हैं ऊपर जो आदमी ने आदमी ने अपने साइड में लिखा हुआ है, सेंटेंस बनाया है इन दोनों इडियम्स का। I am in a pickle myself, मैं खुद को ही अपने आप को ही एक मुसीबत में डाल चुका हूँ या मैंने अपने आप को ही एक मुसीबत में डाल लिया है। I don't mean to complain, मैं कोई कंप्लेन नहीं कर रहा क्योंकि मैंने तो खुद को ही अपनी मुसीबत में डाला है, तो मैं किसको शिकायत करूँगा। तो I don't mean to complain but I can't keep it bottled up, लेकिन मैं इसको अपने अंदर भी नहीं रख पा रहा हूँ। यहाँ पर बॉटल्ड अप का मतलब ये नहीं कि मैंने बॉटल पहन ली, यहाँ पर बॉटल्ड अप का मतलब है कि मैं अपने फीलिंग्स को अंदर नहीं रख पा रहा हूँ, मैंने खुद को ही मुसीबत में डाल लिया है। तो अब हम आते हैं वापस अपनी worksheet पर। worksheet में आगे हमें दिया गया है question number six, make a sentence with the action word walk. तो वॉक का हमें एक सेंटेंस बनाना है। अब ये सेंटेंस तो आप लोग अपने आप बना लेंगे। वॉक मतलब चलना, चलने के ऊपर आपको कोई भी एक सेंटेंस बनाना है। अब आता है हम नेक्स्ट पर, complete the sentence using words from the help box. नीचे बॉक्स में इज एम आर दिए गए हैं जो हमें नीचे सेंटेंसेस में फिल करने हैं। फर्स्ट है she ten years old, she is ten years old, कि वह दस साल की है। आई, आई के साथ क्या आता है हमेशा? एम, I am hungry, मैं भूखा हूँ या भूखी हूँ। You dash taller than all of us, तुम हम सबसे लंबे हो, तो यू के साथ क्या आता है? आर। ही के साथ क्या आता है? ही इज़ सिक, वह बीमार है। नेक्स्ट है we, we are very happy today, हम आज बहुत खुश हैं। आई के साथ फिर से I am staying at home due to lockdown, मैं घर पर हूँ क्योंकि लॉकडाउन चल रहा है। तो यहाँ पर हमें क्या दिखाई दिया, जो सिंगुलर हैं, जो एक चीज़ें हैं उसके साथ इज़, आई के साथ एम, और जो बहुत सारी चीज़ें हैं उनके साथ आर लगाया है हम लोगों ने। साइड में पिक्चर में भी दिखाया गया है आई के साथ एम, ही शी इट के साथ इज़, वी यू दे के साथ आर। नेक्स्ट हमें दिया गया है अब नीचे पेरेंट्स के लिए, बच्चों को सुबह उठने के बाद अपना बिस्तर बनाने के लिए प्रेरित करें। मतलब कि जब हम सोकर उठते हैं तो हम कुछ ना कुछ ओढ़ कर रखते हैं, तो बच्चों को बोले कि जो हमने ओढ़ा है या जो हमने जैसे सोते हैं रात को तो हमारा जो हमारी जो चद्दर है जिस पर सोते हैं वो ख़राब हो जाते हैं, तो ये सारी चीज़ें ठीक करके वापस ऐसे रखें कि पूरे दिन में अगर जैसे घर में कोई आ जाए तो हमारा बेड गंदा ना लगे। पूरा अच्छे से बिस्तर को, चद्दर को बेड के ऊपर अच्छे से बिना सिलवटों के लगाएं, तकिए को सही से लगाएं और चद्दर को फोल्ड करके रखें। और यहाँ पर हमारी आज की worksheet होती है कंप्लीट।